ख़बर समय जगत में आपका स्वागत हैं मैं हर्षता जोहरी आई नज़र डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम ख़बरों पर खरकॉंजले के बीकन गाउं में गत दिवस हुए नाबालिक लड़की के साथ दुसकर्म की घटना के बाद हुई कारेवाही में पुलिस ने आरोपी सोहेल पिता फक्रू को गिरफतार किया इसके बाद समाज जणों एवं समर्थकों का यह कहना है कि इस घटना में सोहेल की बहने भी शामिल थी जिसके चलते समाज जनों में आक्रोश है एवं आज समाज जनों ने अनुविभागे कार्याले पुलिस अनुविभागे दंडा धिकारी राजसों एवं थाना प्रभारी को महामहिम राष्टपती महोदै के नाम एक ग्यापन हुए आरोपी सोहिल पर एवं इस दुसकर्म में सहयोगी उसकी दोनों बहनों पर भी मामला दर्ज करने की मांग की है आक्रोश समाज जनों ने अनुविभागे दिकारी पुलिस से यहां थक कह दिया है कि अगर पुलिस तीन दिवस में कारेवाही नहीं करती है तब संपू कि इनको एक ने आरोपियों को फासी की सजा मिलना चीए इनको सजा तो मिलेगी मिलेगी वासी होना चीए तो इसमाज का निदमें यह है हमने अभी सब्सक्राइब दिया पुलिस थाने में दिया यहापन और अगर यह से कारवाई नहीं हुए हमारे आपन पर आपने जो आर लड़की बदलने के इस्टेट में लड़की के रिपोर्ट में पुलिस थाने कारवाई करिए उसने ले जा के कपड़े बदले और उसको हिंदू धर्मे से मुस्लिम धर्मे में किया गया इसले मतलब समाज क्राइब अज पीडिता द्वारा थाना विकरन गाउं पर आरोपी शोहल पिता फकुर मुसल्मान के संबन में दूसकर्म करने के संबन में रिपोर्ट दर्ज कराई गई जिस पर थाने प्यापराद पंजीबदकर विवेचना में लिया गया है खबर समय जगत के लिए भीकरन गाउं से संजैस कुमार गीते की रिपोर्ट पर समय जगत एक संदेश पूरा देश